दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम आ रही है कि आपका YouTube जो है वो चलते चलते ही बीच में बंद हो जाता है अचानक से, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे की ओर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐप्स की लिस्ट दिखा देगा। यहाँ पर आपको यूट्यूब ढूंढ लेना है, तो हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं यूट्यूब। ये रहा यूट्यूब, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ओके कर दीजिए। ओके, ये डाटा यहाँ पे क्लियर कर दीजिए। उसके बाद आप देखिए आपके में वो प्रॉब्लम आ रही है कि नहीं। अगर फिर भी आ रही है तो आपको क्या करना है, आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है लिख करके यूट्यूब, और यूट्यूब जब आप सर्च करेंगे तो आपको इस टाइप से दिखा देगा। अगर आपका यूट्यूब आउटडेटेड है और आपको यहाँ पे अपडेट दिखा रहा है तो आप सिंपली क्लिक करके अपडेट कर लीजिए अपने यूट्यूब ऐप को। और उसके बाद देखिए अगर फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर लीजिए और उसके बाद आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।